ओम शांति। 16 दिसंबर। आज बाबा हमें कुछ मुख्य शिक्षाएं भी दे रहे हैं और प्रजापिता ब्रह्मा के लिए कुछ अच्छा एक्सप्लेनेशन भी। तो बाबा कह रहे हैं, बच्चे आगे चलकर तुम्हारे पास बहुत बच्चे आएंगे। उन दिनों की बात है, तब तो थोड़े होते थे। ये सब प्रजापिता ब्रह्मा के बच्चे हैं, सारी दुनिया ही इनके बच्चे हैं। ये तुम्हारा अलौकिक फादर है। देखो सभी धर्म वाले इनको जरूर मानते हैं। आदम बीबी, एडम ईव, आदिदेव, प्रजापिता ब्रह्मा, ब्रह्मा सरस्वती, ये सब नाम सभी धर्मों में चले आते हैं। तो इस पर तुम्हें अच्छी तरह समझाना है। मैं भी इसके अंतिम जन्म के अंत में इसके तन में आया हूँ। यही नंबर वन आत्मा थी, अब लास्ट में पहुंच गई है, इसलिए कल्प वृक्ष में ऊपर दिखाया है और नीचे तपस्या कर रहे हैं कल्प वृक्ष की जड़ों में। तो अब ये तपस्या कर रहे हैं, नंबर वन है। फिर भी कहते हैं मुझे भी सदा याद नहीं रहती। निरंतर याद तो अंत तक पहुंचेगी जब कर्मातीत होंगे, और कर्मातीत का संबंध महाभारत लड़ाई से संपूर्ण रूप से है। तो ब्रह्मा बाबा के लिए बाबा बहुत अच्छी अच्छी बातें कह रहे हैं। देखो इसको सूक्ष्म वतन में दिखाते हैं, ये फरिश्ता बनता है। ब्रह्मा विष्णु शंकर तीनों को दिखाते हैं सूक्ष्म वतन में, पर वहां केवल साक्षात्कार होता है, एक्चुअल नहीं है। ब्रह्मा भी यहाँ है और विष्णु यानी लक्ष्मी नारायण भी यहाँ है। साक्षात्कार करा देते हैं बाबा, वो साक्षात्कार का पार्ट है। मीरा को भी साक्षात्कार हुआ, साधु संतों के साथ रहने लगी। शुरू में जब यज्ञ रचा तो बाबा के सब बच्चों को साक्षात्कार होते थे, बैठे बैठे ध्यान में चले जाते थे। लोगों ने कहना शुरू कर दिया जादू है, दादा जादू सीख कर आया है, पर ये साक्षात्कार की बात थी। तो ब्रह्मा बाबा को तुम सबको फॉलो करना है, वो तपस्या कर रहे हैं, तुम्हें भी ऐसी गहन तपस्या करनी है, ये मेरा व्रत है। दूसरी बात कह रहे हैं बच्चे तुम इनके बच्चे बन गए हो तो तुम भाई बहन हो गए, तुम कोई क्रिमिनल असॉल्ट नहीं कर सकते, तुम पवित्र हो। अगर कोई करता है तो ये बहुत बड़ा पाप हो जाता है। कई बच्चे अपनी जन्म कहानी लिख कर देते हैं बाबा को, बाबा हमने बचपन में बड़े होकर ये ये गंदे काम किए। ऑनेस्टली लिख देते हैं, वफादारी से लिख देते हैं।
तो ऐसे तो कहा जाता है माफ़ हो जाते हैं, परंतु माफ़ नहीं होते, पर तुम हल्के अवश्य हो जाओगे। इसलिए अगर कुछ ऐसे गंदे काम हुए हों तो बाबा को स्पष्ट बता दो, सुना दो, तो काफी मदद मिल जाएगी बाबा की। और आगे के लिए कहते हैं तुम्हें इन विकारों के बीज अब नहीं बोने हैं। ये काम क्रोध बीज हैं, ये देह अभिमान बीज है, और इससे बड़ा झाड़ निकलता रहता है, पाप होते रहते हैं, कई विकार आते रहते हैं, लेकिन तुम्हें काम क्रोध सबको जीतना है। काम क्रोध को जीतने वाले सभी विकारों पर सहज ही विजयी हो जाते हैं। तो बाबा हम सबको बहुत अच्छी बात कह रहे हैं, तुम विकारों को जीतोगे तो तुम्हारा लक्ष्य सामने है, लक्ष्मी नारायण बनना। उसके लिए तुम्हें बहुत मीठा भी बनना है, दैवी गुण भी धारण करने हैं, और किसी जगह पर ये एम ऑब्जेक्ट नहीं दिखाई जाती। तुम्हें बाबा ये राजाई दे रहा है, उसके लिए तुम्हें राजयोग सिखा रहे हैं। इसलिए बहुत अच्छी तरह अपने पुरुषार्थ में सदा लगे रहना है। तुम्हें अब संपूर्ण पावन बनना है, क्योंकि तुम्हें घर जाना है। मैं आया हूं तुम्हें पावन बनाकर घर ले जाने के लिए। वहां तुम संपूर्ण शांति में रहोगे, लेकिन घर में कोई बैठ नहीं जाओगे। फिर इस संसार में पाठ बजाने के लिए तुम्हें आना ही है। बाबा संगम युग की बात स्पष्ट करके कह रहे हैं कि इधर है पतित दुनिया जिसमें दुख है, ये नर्क है, ये कलयुगी दुनिया दुखधाम है, और इधर है ये सतयुगी दुनिया जो पुण्य आत्माओं की दुनिया है। कलयुग पाप आत्माओं की दुनिया है, वो पावन आत्माओं की दुनिया है, देवी देवताओं की दुनिया है, जहाँ तुम अथाह सुख पाते रहे हो। तो बाबा के पास फिर से बच्चे आ रहे हैं अपना जन्म सिद्ध अधिकार लेने के लिए। बच्चे यज्ञ में बहुत कुछ देते हैं, गुरुओं के पास तुम जाते थे तो भेंट चढ़ाते थे, यहाँ तो कोई भेंट चढ़ाने की बात नहीं, तुम तो बच्चे बन गए। मुझे तो कुछ चाहिए नहीं, मैं तो निराकार हूँ। ये ब्रह्मा, इसने भी अपना सब कुछ समर्पित कर दिया, इसे भी कुछ नहीं चाहिए। बाकी बच्चे देते हैं तो बच्चों के लिए ही मकान आदि बनाते हैं, उनके खाने पीने का प्रबंध करते हैं। बाबा ने तो अपना ही सब कुछ दे दिया था। कई बच्चे दो रुपए भेज देते हैं, बाबा हमारी दो ईंट लगा देना। कई हजार भेजते हैं, उन दिनों हजार बहुत बड़ा माना जाता था, हमारी ओर से ये मकान बना देना। तो बाबा ने रहस्य बताया कि दोनों में इक्वल भावना है, इसलिए दोनों का इक्वल हो जाता है।
तो मकान बनते हैं, सब बच्चों को सुख मिलता है उनमें रहकर। फिर कोई वो बच्चा आता है जिसने पैसा दिया है मकान बनाने में, तो बाबा उसे अलग अच्छे रूम दे देते हैं। तो कई बच्चों को संकल्प उठता है, बाबा भी विशेष खातरी करते हैं इनकी। बाबा कहते बच्चे ये सब करना ही पड़ता है, तुम सब जानते हो। जो बहुत मदद करते हैं यज्ञ में, कोई विदेशों से आते हैं, कोई साहूकार हैं, अपने घरों में बहुत सुखों से रहते हैं, तो बाबा को भी उनका ध्यान रखना पड़ता है। बाकी प्यार तो गरीब बच्चों से ही बाबा का बहुत ज़्यादा है। तो इस तरह बाबा हम सबको राजयोग के लिए भी प्रेरित कर रहे हैं और कह रहे हैं ये ज्ञान जो मैंने तुम्हें अभी दिया है, फिर तुम प्रारब्ध में चले जाओगे, ये ज्ञान तो लोप हो जाएगा और तुम अपने चक्र में फिर से सुंदर पार्ट बजाओगे। वरदान है ईश्वरीय नशे के द्वारा पुरानी दुनिया को भूलने वाले सभी प्राप्तियों से संपन्न बनो। तो जैसे वो लोग नशा लेकर सब कुछ भूले रहते हैं, तुम भी ईश्वरीय नशे में रहोगे तो पुरानी दुनिया भूली रहेगी और सब कुछ प्राप्त होने की अनुभूति होगी। तो मेरा तो एक शिव बाबा, दूसरा न कोई, ये नशा चढ़ा रहे। इस स्मृति से तुम्हारे अंदर समर्थी भी आती जाएगी और प्राप्तियां बढ़ती जाएंगी। स्लोगन है, एक दूसरे की कॉपी करने की बजाय तुम्हें बाप को कॉपी करना है। तो आज हम अपने को चेक करेंगे, काम क्रोध के बीज तो नहीं बोते। बाबा के रूम में बैठकर कोई गलती की हो हमने, वो सुना देंगे बाबा को। और ईश्वरीय नशे में रहेंगे। भगवान मिला है, उसके बल पर हम जीते हैं, उसका बल, उसकी शक्तियां हमारे साथ हैं और फील कर फील करेंगे उसकी किरणें हमें मिल रही हैं। ओम शांति।
To watch Peace of Mind channel videos on YouTube, subscribe us on youtube.com slash TV Peace of Mind. Just a click for a peaceful life.